हेलो फ्रेंज मैं नामिका मेरे कीचेन में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज आज में सिवया उपमा की रेश्पी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आशान है इसे आप कभी भी इस निक्ष में या बेग फास्ट में बच्चों के लांच बॉक्स में बना के दे सकते हैं यह सभी पसर करते हैं और बनाना भी बहुत ही आशान है तो फ्रेंज इस रेश्पी को आप दिरू ट्राइ कीजिए और मेरे सेनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूली तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं शेवया उपमा बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने आधा लेटर पानी उबाल लिया है उसमें हम अब ये शेवया को डाल देंगे और इस उबले हुए पानी में हम इसे दो मिनट तक अच्छे से उबाल लेंगे शेवया को हमने उबाल लिया है इसे चेक करने का तरीका बता देती हूं दोनों हत्हेलियों से ऐसे दबाने पर पता चल जाता है कि ये उबल चुका है अब हम इसे गैस बंद करके एश्टेन कर लेंगे तो यहाँ पे एक बॉल रखेंगे उस पे एक इस्टेना रखेंगे और ये सेवया को हम इसमें पलट देंगे और फिर हम इसे ठंडे पानी से ऐसे धोल लेंगे इससे क्या होता है आपनी सेवया जो है एक दुसरे में चिपकती नहीं है सेवया हमें 80-90% ही कूक करना है बाकी का हम कूक मा बनाने में कूक कर लेंगे इसी पैन को हमने गयस पे ले लिया है गयस को हमें आन करना है अब हम इसमें एक बड़ा चमच तेल दालेंगे तेल को हम अच्छे से गड़म होने देंगे, तेल अच्छे से गड़म हो चुका है, अब हम यहाँ पे एक ओनियन को बाड़िक बाड़िक काट लिया है, उसे इसमें डाल देंगे, बैस तक में हम तेल भी रखके साड़े करेंगे, प्याँ को हम अच्छे से गड़म देंगे, उसमें हम कुछ पेस करीलिस डाल देंगे, उपमा में करीलिस के पेस बहुत की बढ़िया आता है, अब हम इसमें बाड़िक कटा हुआ हरी मेच डालेंगे, एक मीनत के लिए हमें प्याँ को अच्छे से भून लेना है, प्याँ को हमने भून लिया है, अब हम इसमें आधा टुकड़ा आलू का काट लिए हैं, क्योंकि उपमा में आलू बच्चों को बहुत पसंद है, आप चाहें तो डालें ने, तो इसकी भी कर सकते हैं, हम प्याँ के साथ आलू को अच्छे से पका लेंगे, ठोड़ा ठोड़ा है, तो ये आसानी से पक जाता है, इसमें कोई लिकत नहीं आती, अब हम अद्रक का ठुकड़ा डालेंगे, गाजर को जिसे हमने छोड़े छोटे ठुकड़े में काट लिया है, उसे भी टाल देंगे, इन सभी सब्दियों को हम 3-4 मिनद तक पका लेंगे, ये जो सब्दियां होती है, उसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है, किसी कम को मेड़ो जो है बहुत जल्दी पक जाता है, तो हम उसके लाच्च में डालते हैं, तो आप देख सकते हैं, अपनी आलो और गाजर जो है उपक चुकी है, अब हम इसमें डालेंगे, बारिक कटा हुआ टामाटर और केसी कम, इसे हम एक ही मिना तक पकाएंगे, कुकि ये सभी सब्दियां सौट हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे ये पास्ता मसाला, ये मसाला डालके आप उकमा जरूर बनाएगा, उकमे कश्वाद जो है बहुत ही बढ़ जाता है, वो भी जब सेवया उकमा बनाना हो, तो ये मसाला आप जरूर ट्राइ कीजिएगा, इसे ह सब्दियों के साथ मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें डालेंगे ये श्टेन किया हुआ सेवया, जिसे हमने वायल करके ये श्टेन करके ठंधे पानी से दो लिया था, तो अब हम इसे सब्दियों के साथ डाल देंगे, इसका प्लेम स्लो करके, हम अच्छे से सब्दियों के स स्वाइया को मिलाएंगे यह बहुत ही पेश्पी स्वाइया पुपमा प्यार होती है हमें सब्सक्राइब को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसमें स्वाज के अनुशार नमक डालेंगे तो ऐसे हम चारो तरफ फैलाते हुए नमक को स्वाइब करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है आप देख सकते हैं कितना बढ़ियां फ्रेश फ्रेश अलग अलग यह विखरा हुआ से वईया उकमा दिख रहा है बनाने में तो एक इंट्रेस्टिंग है ही खाने में भी टे तो घड़वाले भी खुश रहते हैं बच से भी खुश रहते हैं हमने सभी सब्सक्राइब को मशाले के साथ मिक्स कर लिया है अब हमने इसे 80% ही पूप किया था तो कभर करके एक मिनट तक मशाले के साथ सिवाइब को पकने देंगे तो चलिए अब हम धक्तन हटा लेते हैं आप देख सकते हैं अपनी सिवया कितनी बढ़िया त्यार हुई है अब हम लाश्ट में इस पे धनिया पता स्प्रिंकल कर लेते हैं धनिया पता टालने के बाद हमें पकाना नहीं है गैस को आफ कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक् सिवया उपमा बनकर तयार है अब चलिए हम इसकी फड़ा फड़ प्लेटिंग कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कैसे एक एक दाना खिला खिला सिवया उपमा तयार हुआ है तो फ्रेंट्स हमने शेवया उपमा बना के तयार कर लिया आपने देख लिया बनाना कितना आशान है और खाने में तो आप टेस्ट करेंगे तो ही बताएंगे तो फ्रेंट्स इस रेस्पी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और आज की मेरी रेस्पी कैसी लगी मेरे कॉमे झाल झाल